हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं नवंबर करंट अफेयर। स्टार्ट करने से पहले मैं बताना चाहूँगी जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, November Part 1 की वीडियोस अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप देख सकते हो। और ये चल रहा है हमारा रिवीजन सीरीज, जिसका मेन पर्पस है कि जो भी इम्पोर्टेंट है वो रह न जाए, तो अच्छे से एक लिमिटेड टाइम में रिवाइज कर पाए हम लोग। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं नवंबर करंट अफेयर्स। सबसे पहले तो डिस्कस करेंगे सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल, क्योंकि काफ़ी न्यूज़ में था उस टाइम। उसके अलावा फिर labour code and international relation, code on wage bill, labour law related to it, जो भी एक्ट आए हैं उसको डिस्कस करेंगे। फिर code on wage bill, social security code, occupational safety code, code investment companies, GST council, maternal mortality ratio, Pegasus, inner line permit, Pradhan mantri Jivan Yojana, special protection group, इन सभी के बारे में अच्छे से डिटेल में जानेंगे। और बहुत कुछ है multiple choice questions के फॉर्म में एंड one-liner. सबसे पहले देखते हैं citizenship amendment bill. Citizenship amendment bill allow करता है illegal migrant from certain minority communities जो कि अफगानिस्तान, बांग्लादेश एंड पाकिस्तान के हैं, उनको सिटीजनशिप दिया जाए इंडिया में। और किस एक्ट को अमेंड किया जा रहा है? सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955, उसको अमेंड करके चेंजेस करने की बात चल रही है। तो आपको ध्यान में रखना होगा कि कौन सा एक्ट अमेंड किया जा रहा है और इलीगल माइग्रेंट किस किस कंट्री के अलाउ किए जा रहे हैं। तो अफगानिस्तान, बांग्लादेश एंड पाकिस्तान। और कौन से सिक्स, सिक्स माइनॉरिटी कम्युनिटी है जहाँ के इलीगल माइग्रेंट को अलाउ किया जा रहा है इंडिया में एज ए सिटीजन, तो वो है Hindu, Sikh, Jain, Buddhist, Parsi and Christian. ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं कि मुस्लिम को इंक्लूड नहीं किया गया है। और ये जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल दी जा रही है वो किस आधार पे दी जा रही है? जो भी लोग सिक्स इयर्स तक इंडिया में रहे हैं उनके आधार पे ही इनको मिलेगा। ठीक है, पहले ट्वेल्व ईयर था, उसको घटाकर सिक्स ईयर किया गया है। The bill is being criticise for the following reason, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में है सेकुलर फीचर्स, उसको ये वायलेट करता है, क्योंकि ये जो इलीगल माइग्रेंट को सिटीजनशिप देने की बात करता है वो रिलीजन के बेसिस पे करता है। ठीक है, तो इसलिए इसका काफ़ी ज़्यादा क्रिटिसिज्म हो रहा है। उसके अलावा इसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है कि इसके कारण ओ सी आई यानी overseas citizenship of India registration भी कैंसिल किया जा सकता है। आगे देखते हैं labour code and industrial relation. सबसे पहले तो जानते हैं कि LABOUR LAW होता क्या है। Labour law is the body of law address the legal right and restriction on the labour and the organisation. Labour law एक ऐसा लॉ है, लॉ मतलब रूल्स एंड रेगुलेशन है, जो कि लेबर और एम्प्लॉयर दोनों पे अप्लाई होता है, उनको रिस्ट्रिक्ट करता है। ठीक है, और कुछ लीगल राइट प्रोवाइड करता है ताकि वो अपने फंक्शन को अच्छे से कर पाए। LABOUR LAW बनाने का पर्पस क्या है? तो LABOUR LAW बनाने का एकमात्र पर्पस है हार्मनी बने रहे लेबर और एम्प्लॉय के बीच में, कभी भी एम्प्लॉयर के बीच में, लेबर और एम्प्लॉयर के बीच में लड़ाई ना हो, ठीक है। तो reduce the difference between employ and employer which lead to industrial growth and the growth of nation, ठीक है। तो यही है goal of the LABOUR LAW। Main purpose क्या है? लेबर और एम्प्लॉयर के बीच में हार्मनी बनी रहे, लड़ाई कम हो, ताकि ग्रोथ हो, किसका, इंडस्ट्री का भी ग्रोथ हो और कंट्री का भी ग्रोथ हो, ठीक है। देखते हैं act which govern the LABOUR LAW। First है trade union act of 1926, then industrial employment act of 1946, industrial dispute act of 1947। Laws related to equality and empowerment of women, ठीक है। तो वीमेन के लिए कौन-कौन से लॉ है? तो मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961, जिसको अभी हाल में 2018 में चेंज किया गया था। उसके अलावा equal remuneration act of 1976। Condition of work, LABOUR LAW अगर वर्क के अनुसार देखा जाए तो दो इंपॉर्टेंट LABOUR LAW है। पहला है फैक्ट्री एक्ट ऑफ 1948 और दूसरा है wage labour act of 1970। Wage and remuneration act क्या है? Minimum wage act 1948 and payment of wage act 1936। तो उसको आप बहुत आसानी से याद कर सकते हो। पेमेंट ऑफ वेज एक्ट पहले आया था 1936 में और फिर आज़ादी के बाद सोचा गया कि कम से कम सभी एम्प्लॉय को एक मिनिमम वेज तो मिलना चाहिए, इसलिए मिनिमम वेज एक्ट आया था 1948 में। सोशल सिक्योरिटी के बेस पे कुछ एक्ट है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जैसे एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड एक्ट, ये कब आया था? 1952 में। फिर वर्कमैन कंपनसेशन एक्ट 1923 में। एम्प्लॉय स्टेट इंश्योरेंस एक्ट काफ़ी नामी एक्ट है, ये सब इंपॉर्टेंट एक्ट है, 1947 में आया था। उसके अलावा देखेंगे कि हम लोग यहाँ पे जानते हैं कि 44 लेबर को लॉ को चार कोड में बांटा गया है। Wage code, industrial relation code, social security code, industrial safety and welfare code. अब, अब हम लोग देखते हैं कि किस तरह से ये जो LABOUR LAW लाया गया है और उसको कोड में डिवाइड किया गया है फोर इंपॉर्टेंट कोड में, जैसा कि आपने देखा labour code, wage code, industrial relation code, social security code, occupational safety code, इन सब का क्या बेनिफिट है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं INDUSTRIAL RELATION CODE के बारे में जानते हैं। तो INDUSTRIAL RELATION CODE में एक्चुअली थ्री इंपॉर्टेंट एक्ट को कंबाइन किया गया है। कौन-कौन से इंपॉर्टेंट एक्ट है वो देखते हैं। Trade union act of 1926, then industrial employment act of 1946, then important है industrial dispute act of 1947।
इसका पर्पस क्या है, क्यों लाया गया है? तो इम्पॉर्टेंट ये बहुत ज़्यादा है INDUSTRIAL RELATION CODE, क्योंकि इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चेंज की, चेंज ये किया गया है कि कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर को एक रेगुलर एम्प्लॉय की तरह ही, अ, सारे राइट्स दिए गए हैं, जो कि काफ़ी मायने रखता है, क्योंकि कॉन्ट्रैक्चुअल इंडिया में बहुत ज़्यादा हायरिंग कॉन्ट्रैक्चुअल बेसिस पे होता है। पहले प्राइवेट में होता था, अब गवर्नमेंट में भी होता है। तो कॉन्ट्रैक्चुअल वर्कर जो होते हैं उनको बहुत सारी बेनिफिट नहीं मिलती। क्यों? क्योंकि वो थर्ड पार्टी के थ्रू आते हैं, उनको एक, उनके बीच में एक कॉन्ट्रैक्टर होता है जो कि उनको हायर करता है। तो जो बेनिफिट होती है वो कॉन्ट्रैक्टर और एम्प्लॉय के बीच में बढ़ जाता है। जैसे कि आप जानते होंगे बहुत सारी कंसल्टेंसी होती है जो थर्ड पार्टी पे काम करती है, जो मेन ऑर्गेनाइजेशन होता है और जो एम्प्लॉय होता है उसके बीच में एक कंसल्टेंसी होती है जो कि उनको हायर करती है और फिर सैलरी भी प्रोवाइड करती है। तो इससे क्या होता है कि जो इम-, उस कंपनी के बेनिफिट है वो उस, वो बेनिफिट उस एम्प्लॉय को नहीं मिल पाता है। ठीक है, तो अब क्या है, इस बिल में प्रपोज किया गया है, ये जो कोड आया है उसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात कही गई कि to improve the working of the contractual employ on par with regular employ, यानी कि रेगुलर एम्प्लॉय की तरह कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय को भी सारी फैसिलिटी दी जाएगी। ठीक है, अब ये चीज़ एम्प्लॉयर को कैसे हेल्प करेगा वो हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए एक्चुअली इसमें क्या होगा कि अब एम्प्लॉयर को किसी थर्ड पार्टी या किसी कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू एम्प्लॉय हायर करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और एम्प्लॉयर खुद हायर करेगा तो उसकी क्वालिटी को वो देखकर हायर करेगा, तो वो इसलिए हायर और फायर दोनों कर सकता है। ठीक है, तो एम्प्लॉयर के लिए ये बेनिफिशियल हो गया। क्यों? क्योंकि उसको किसी कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू लाने की जरूरत नहीं है, वो जब चाहे किसी एम्प्लॉय को हायर करे या फिर फायर करे। How it helps to employ, अब ये एम्प्लॉय को कैसे हेल्प करेगा? Extended to all worker, social security benefit will be extended to all worker. अब क्या होगा कि ये जो बेनिफिट होती है, जैसे कि सैलरी के अलावा इंश्योरेंस बेनिफिट दी जाती है, कैश अमाउंट बेनिफिट दी जाती है, वो बेनिफिट सिर्फ एक एम्प्लॉय को नहीं मिलेगा, अब वो रेगुलर एम्प्लॉय के अलावा कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय को भी दिया जाएगा। Few government officer would be given the power to look into the cases and impose penalty, यानी कि कुछ important government officer hire किए जाएँगे ताकि कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉय जो है उनके साथ भी अगर कोई, अ, कोई भी, अ, हजारियस या फिर मिसबिहेव हो रहा है तो उस चीज़ को वो नोटिस करेंगे। ठीक है, तो few government officer would be given the power to look into the cases and impose penalties. इस तरह से क्या होगा कि जो ट्रिब्यूनल होते हैं, जो कि हमेशा केसेस होता है एक लेबर और एम्प्लॉयर के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट होता है वो कम हो जाएगा इस तरह के गवर्नमेंट ऑफिशियल को एम्प्लॉय करने से। ठीक है, क्योंकि केसेस, अ, इंडस्ट्री में ही सॉल्व हो जाएगी, कभी ट्रिब्यूनल में जाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी।
कंसर्न क्या है? फॉर स्किलिंग प्रोस्पेक्ट। सबसे बड़ा कंसर्न ये है कि इसमें जो गवर्नमेंट है उसको कंपलसरली एक रिस्किलिंग फंड बनानी होगी। रिस्किलिंग फंड मतलब जब कोई एम्प्लॉय आता है तो उसके पास कुछ स्किल होते हैं, लेकिन कुछ स्किल नहीं होते हैं, तो उनको ये जो गवर्नमेंट जो है, गवर्नमेंट को क्या करना पड़ेगा, एक स्किलिंग फंड बनवाना होगा हर कंपनी में, ताकि जो एम्प्लॉय के पास स्किल नहीं है उनको ट्रेनिंग दी जाए, उस स्किल में, स्किल में उसको ट्रेन किया जाए ताकि वो वहाँ पे काम कर सके। ठीक है, तो हमने देखा कि यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट क्या है, तो यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट कंसर्न है कि रीस्किलिंग फंड तो बनाना पड़ेगा हर कंपनी को अपने एम्प्लॉय को रीस्किल करने के लिए। उसके अलावा दूसरा जो, जो इम्पोर्टेंट इशू यहाँ पे आया कि ईजिली हायर एंड फायर, यानी फायर भी हो सकते हैं एम्प्लॉय बहुत ईजिली, तो रिट्रेंचमेंट के लिए जो फेयर है रिट्रेंचमेंट का उसको कम कैसे किया जाए, जो फायर होगा उसको कम करने के लिए सरकार ने कहा है कि जो भी कंपनी हंड्रेड एम्प्लॉय रखता है, अगर वो हंड्रेड एम्प्लॉय रखता है उस वो कंपनी, तो वो ईजिली फायर नहीं कर सकता, उसको गवर्नमेंट से परमिशन लेनी होगी किसी भी एम्प्लॉय को निकालने से पहले। ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा कंसर्न क्या है, for skilling perspective and for fear of retrenchment, ये दोनों इंपॉर्टेंट कंसर्न है। कोड ऑन वेज बिल 2019, अब क्या आया, अब हमने अभी तक देखा INDUSTRIAL RELATION CODE देख लिया हमने, ठीक है, तो अब हम लोग देखेंगे कोड ऑन वेज बिल 2019। कोड ऑन वेज बिल जो है वो चार जो कोड है उनको कंबाइन करके बनाया जा रहा है, चार एक्ट को कंबाइन करके ये कोड बनाया जा रहा है, कोड ऑन वेज बिल। ठीक है, कौन सा एक्ट है, तो उसमें पहला है पेमेंट ऑफ वेज एक्ट, जो कब आया था, 1936 में आया था। फिर मैंने बताया आपको मिनिमम वेज एक्ट जो कब आया था, 1948 में आया था। फिर पेमेंट ऑफ बोनस एक्ट वो कब आया है, 1965 में आया है। इक्वल रेम्यूनरेशन एक्ट कब आया है, 1976 में आया है। ठीक है, तो ये चार एक्ट को कंबाइन करके कोड वे, कोड वेज बिल लाया गया है, 2019 में ही लाया गया है। इसके अंतर्गत क्या है, ये एम्प्लॉय, ये सारे एम्प्लॉय पे अप्लाई होगा। ठीक है, और इसमें एक चीज ध्यान रखिएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट फिक्स्ड करेगी वेजेस कुछ पार्टिकुलर सेक्टर के, जैसे रेलवे, माइंस, ठीक है, और स्टेट गवर्नमेंट भी फिक्स करेगी कुछ, कुछ पार्टिकुलर सेक्टर का। तो यानी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों मिलकर यहाँ पे वेज फिक्स करेगी। ठीक है, यहाँ पे कोई कंपनी नहीं वेज फिक्स करेगा, कौन करेगा, सेंट्रल गवर्नमेंट फिक्स करेगी या फिर स्टेट गवर्नमेंट फिक्स करेगी। ठीक है, उसके अलावा और भी बहुत सारे पॉइंट हैं, जैसे कि इसमें वेजेस किसको इंक्लूड किया जाता है, तो वेजेस अलाउंस को इंक्लूड किया जाएगा जो भी मॉनेटरी टर्म में दिया जाता है। Bonus is not a part of wage, ठीक है, बोनस वेज का पार्ट नहीं है।
उसके अलावा फ्लोर वेज के बारे में हम लोग यहाँ पे जानते हैं। अब फ्लोर वेज क्या होता है? फ्लोर वेज देखिए क्या होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट फिक्स कर सकती है वेज, ठीक है, floor wage central government fix कर सकती है। और floor wage actually minimum rate wage होता है, वो मिनिमम वेज नहीं होता है। There is a difference between floor wage and minimum wage. Floor wage एक, एक रेट होता है जिससे बिलो किसी भी एम्प्लॉय को नहीं मिलना चाहिए, और जो मिनिमम वेज होता है वो फ्लोर वेज से हमेशा ऊपर होता है, ठीक है। तो मिनिमम वेज को फिक्स करने का अधिकार सेंट्रल गवर्नमेंट को भी दिया गया है और स्टेट गवर्नमेंट को दिया गया है, और जो फ्लोर वेज होगा उसको डिटरमाइन सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी, ठीक है। तो according to the code central government में फिक्स द फ्लोर वेज, और वो डिफरेंट होगा, डिफरेंट ज्योग्राफिकल लोकेशन के अनुसार डिफरेंट वेजेस होंगे। फ्लोर वेज जो होगा वो डिफरेंट भी हो सकता है। जैसे अगर कोई राजस्थान में कोई काम कर रहा है तो उसका फ्लोर वेज डिफरेंट हो सकता है अगर कोई बिहार में काम कर रहा है। The minimum wages are decided by central and the state government must be higher than the floor wage. अब ध्यान रखिएगा फ्लोर वेज क्या होता है, मिनिमम वेज होता है, लेकिन मिनिमम वेज और फ्लोर वेज में डिफरेंस होता है। यहाँ पे जो सब कम से कम इतनी सैलरी तो मिलनी चाहिए एम्प्लॉय को, वो फ्लोर वेज है, ठीक है। और मिनिमम वेज जो है वो फ्लोर वेज के ऊपर है, ठीक है। मान लीजिए फ्लोर वेज सौ रुपया है तो मिनिमम वेज तीन सौ रुपया होगा, दो सौ रुपया होगा, ठीक है। तो दोनों में यही डिफरेंस है कि फ्लोर वेज जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट फिक्स कर रही है ज्योग्राफिकल लोकेशन के अनुसार, और मिनिमम वेज जो है वो कौन फिक्स कर रहा है, मिनिमम वेज सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों ही फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। और वो हमेशा हायर होगा फ्लोर वेज से, ठीक है। फ्लोर वेज अगर सौ रुपया है तो वो दो सौ रुपया होगा या फिर तीन सौ रुपया होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट जो है वो over time working hour fix कर सकती है। जैसा कि अभी कोविड नाइन्टीन के केसेस में हुआ, बहुत सारे सेंट्रल गवर्नमेंट, बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट जैसे मध्य प्रदेश, राजस्थान और बहुत सारे लोकेशन है, हरियाणा, जहाँ पे हमने देखा कि वर्किंग आवर चेंज करने की बात चल रही थी, ठीक है। कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी, तो हमने अभी तक देखा code on industrial relation, code on wage bill. अब हम लोग देखेंगे कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी। इसमें एट एग्जिस्टिंग LABOUR LAW को कंबाइन किया गया है, ठीक है। कौन कौन से एग्जिस्टिंग LABOUR LAW है, काफ़ी ज़्यादा है तो मैंने सारे को इंक्लूड नहीं किया है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उसको आप ध्यान रख सकते हो। एम्प्लॉय कंपनसेशन एक्ट 1923, then employ state insurance act 1948, employ provident fund act 1952, maternity benefit act 1961, payment of gratuity act 1972। तो इस तरह के बहुत सारे एट एग्जिस्टिंग LABOUR LAW है जिसको कंबाइन करके क्या बनाया गया है, कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी बनाई गई है, ठीक है। इसमें अगर हम लोग इसका देखें इंपॉर्टेंट क्या क्या पॉइंट है, तो इसमें देखा गया है कि इंश्योरेंस और अदर लाइफ केयर जो है वो फैसिलिटी अनऑर्गेनाइज सेक्टर के एम्प्लॉय को भी दिया जाता है। तो चेंजेस क्या है, पहले से ये डिफरेंट क्यों है, क्योंकि इस सोशल सिक्योरिटी कोड में अन जो अनऑर्गेनाइज वर्कर है उनको भी इंक्लूड किया गया है, तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये ध्यान में रखिएगा, जो सोशल सिक्योरिटी कोड है जो अभी लाया गया है उसमें अनऑर्गेनाइज वर्कर को भी इंक्लूड किया गया है, ठीक है। और यही नहीं, ये जो बेनिफिट है जैसे कि इंश्योरेंस और अदर बेनिफिट, वो गिग वर्कर को भी देने की बात की जा रही है। अब ये गिग वर्कर कौन होते हैं? गिग वर्कर फ्रीलांसर होते हैं, जैसे मैं, जैसे मतलब कि जो अब एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट मिलते हैं, उनको टाइम मिलता है, उस प्रोजेक्ट को वो काम करके देते हैं और उनको उसके बदले सैलरी मिलती है। उनका कोई फिक्स्ड टाइमिंग नहीं है आने का, ऑफिस जाने का, और कोई फिक्स्ड सैलरी नहीं होता है, कोई फिक्स्ड बेनिफिट नहीं होता है, ठीक है। वो अपने अनुसार काम करते हैं और रिटर्न उनको पैसे दिए जाते हैं फ्रीलांसर की तरफ। फ्रीलांसर भी गिग वर्कर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, code on occupational safety health and working condition. The code replaces 13 labour law relating to safety health and working condition. तो अभी आपने पिछले वाले में क्या देखा था? पिछले वाले में आपने देखा था कि 8 एग्जिस्टिंग LABOUR LAW को चेंज करके सोशल सिक्योरिटी कोड बनाया गया है, ठीक है। तो 8 एग्जिस्टिंग LABOUR LAW को चेंज करके सोशल सिक्योरिटी एक्ट बनाया गया है। और जो आपका occupational safety health and working condition code है वो 13 LABOUR LAW को चेंज करके बनाया गया है। और कुछ इंपॉर्टेंट LABOUR LAW देख लेते हैं, जैसे कि फैक्ट्री एक्ट कब आया था? 1948 में, माइंस एक्ट 1952 में, कॉन्ट्रैक्ट लेबर एक्ट 1970 में। ये टाइमिंग ईयर इंपॉर्टेंट है। पर्पस क्या है? Safe and secure working condition to make law flexible according to technological upgradation, ठीक है। Safe and secure working condition देना है to make law flexible according to technological upgradation. Applicable establishment employ up to 10 worker to all mines and dock, यानी कि जो भी कंपनी 10 वर्कर भी वहाँ पे काम कर रही है वहाँ पे भी कोड देना होगा occupational safety health and working condition के लिए। इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स क्या है? तो all establishment must be registered, यानी कि जो भी कंपनी 10 एम्प्लॉय रखता है उससे ज़्यादा है तो उनको रजिस्टर्ड करना होगा। उसके अलावा इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर ऑफिसर रखनी पड़ेगी, जो इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर होंगे उनका पर्पस होगा कि इंस्पेक्शन करना है जो सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाएँगे, और वो देखेंगे कि किस तरह से यहाँ पे एम्प्लॉय या एम्प्लॉयर के बीच में जो प्रॉब्लम हो रहे हैं उसको वो सॉल्व करेंगे। वो देखेंगे कि जो भी एम्प्लॉय काम कर रहा है वो सेफ्टी कोड में काम कर पा रहा है या नहीं कर रहा है, और ऐसा कोई प्रॉब्लम हो रहा है तो एम्प्लॉय को ये राइट दिया जाता है कि वो फ्रीली उनसे जाके मिले और उनसे डिस्कस करे, ठीक है। एक सेफ्टी कमेटी बनाई जाएगी, और जो कहाँ बनाई जाएगी तो जो भी हजार्डियस इंस्टीट्यूशन है जहाँ पे बहुत खतरा है काम करने में, वहाँ पे एक प्रॉपर सेफ्टी कमेटी बनाने की बात की गई है इसमें। उसके अलावा एक एडवाइजरी बोर्ड बनाया जाएगा जो कि सेंट्रल और स्टेट गवर्नमेंट दोनों के सहमति से स्टैब्लिश की जाएगी, और फ्री एनुअल एग्जामिनेशन किया जाएगा एम्प्लॉय प्रोवाइडेड बाय एम्प्लॉयर, ठीक है। तो ये भी देखा जाएगा कि फ्री एनुअल हेल्थ फैसिलिटी दी जाएगी एम्प्लॉयर के द्वारा एम्प्लॉय को, ये इसमें एक प्रोविज़न है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि ऑल एस्टेब्लिशमेंट मस्ट बी रजिस्टर होना चाहिए, इंस्पेक्टर कम फैसिलिटेटर ऑफिसर होना चाहिए वहाँ पे, जो कि अपॉइंट होगा सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। उसके अलावा जो भी सेफ्टी कमेटी जो होगी comprising of employers and worker for hazardous institution, वहाँ पे एक सेफ्टी कमेटी बनाई जाएगी। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट के परमिशन से वहाँ पे एक एडवाइजरी बोर्ड बनाई जाएगी। फिर फ्री एनुअल हेल्थ एग्जामिनेशन दी जाएगी एम्प्लॉयर के द्वारा एम्प्लॉय को। फिर और भी बहुत सारी फैसिलिटीज़ दी जाएगी, जैसे उसमें वर्क आवर का है कि वर्क आवर जो है वो डिफरेंट क्लासेस ऑफ एस्टेब्लिशमेंट के अनुसार चेंजेस हो सकते हैं, कोई एक फिक्स्ड वर्क आवर नहीं होगा। जैसे कि अभी है ना एट आवर्स है, नाइन आवर्स है, उस टाइप का कोई फिक्स नहीं होगा, वो चेंज हो सकता है इंस्टीट्यूशन के अनुसार। उसके अलावा अगर कोई ओवर टाइम वर्क करता है तो उसकी जो करंट सैलरी उसी का दुगना पैसा दिया जाएगा डेली वेज अर्नर को। जैसे अगर उसको पाँच सौ रुपया मिलता है तो उसको एक हज़ार रुपया दे दिया जाएगा, ठीक है। तो ये एक अच्छी प्रोविज़न है। उसके अलावा फीमेल वर्कर जो है वो काम कर सकती है सात बजे के बाद भी, रात के सात बजे के बाद भी और सुबह छः बजे से पहले, अगर वो कंसर्न है, उनका कंसर्न लेना ज़रूरी है, लेकिन अगर वो सहमत है तो फिर उनको अलाउ किया जाता है, वो रात के सात बजे के बाद भी काम कर सकती है। उसके अलावा यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये बोला गया है कि अगर एम्प्लॉयर रूल तोड़ता है तो उसको सज़ा मिलेगी दो साल की, और नहीं तो उसे पाँच लाख रुपया देना होगा, और नहीं तो दोनों, टू इयर्स और फाइव लाख और टू इयर्स एंड फाइव लाख, ये इम्प्रिजमेंट पेनाल्टी रखी गई है। उसके अलावा एम्प्लॉयर वायलेट द प्रोविज़न, अगर कोई एम्प्लॉय ऐसा प्रोविज़न नहीं मानता है, कोई रूल नहीं मानता है, तो उसको दस हज़ार रुपया फाइन देना होगा, ठीक है। ठीक है, तो क्रिटिकल एनालिसिस देखते हैं इसका। तो सबसे पहले देखते हैं कि ये कोड लाने का बेनिफिट क्या होगा। तो बेनिफिट होगा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस, यानी कि जो हमारा, अ, हमें बिजनेस को इम्प्रूव करना है तो इस तरह की कोड बहुत ज़रूरी है। टेक्नोलॉजी अपग्रेड हो रहा है, कंपटीशन बढ़ रहा है वर्ल्ड में, तो हमें भी अपने LABOUR LAW को फ्लेक्सिबल बनाने की आवश्यकता है। और अगर क्रिटिसिज्म की बात की जाए तो जो फैक्ट्री एक्ट था 1948 का, उसमें बहुत अच्छे अच्छे प्रोविजंस थे, उसमें कंपलसरी था कि जो वर्क काम कर रहे हैं हजारियस कंडीशन में उनको ये फैसिलिटी देना ज़रूरी है। लेकिन ये जो करंट लॉ लाया गया, जो करंट कोड लाया गया है, उसमें ये पावर डिस्क्रिशनरी पावर दे दिया गया है गवर्नमेंट को कि आप चाहे तो ये प्रोविज़न रखें, चाहे तो नहीं रखें। तो कहीं ना कहीं ये जो LABOUR LAW जो है अब करंटली वो इंडस्ट्री एक्ट ऑफ 1948 को डिल्यूट करता है, उसको उस तरह से नहीं लाता है। तो ये एम्प्लॉयर के लिए तो अच्छा है, लेकिन एम्प्लॉय के लिए शायद ये इतना अच्छा नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कोड इन्वेस्टमेंट कंपनीज के बारे में जानते हैं। कोड इन्वेस्टमेंट कंपनीज क्या होती है? Recently Tapan Ray committee has recommended regulatory norm regarding code investment company. क्या हुआ था अभी हाल में आपको पता ही होगा, I L F S Infrastructure leasing and financial service, ये एक ऑर्गेनाइजेशन है, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज है, जो कि अभी हाल में क्या हुआ था, उसमें बहुत बड़ा डिफ़ॉल्ट केस हुआ था। तो उसके बाद से एक कमेटी बैठाई गई है कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज को देखने के लिए। कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज भी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज ही होते हैं, लेकिन इनकी अर्निंग हंड्रेड करोड़ से ज़्यादा होती है, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड तपन रे कमेटी बैठाई गई थी और तपन रे कमेटी ने कुछ रिकमेंडेशन दिया है जिसको आरबीआई ने बोला है कि फॉलो करना अब जरूरी है। किसको? कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज को। क्या क्या दिया गया है? तो सबसे पहले core investment companies would have to form board level committee, appoint independent director. तो सबसे पहले क्या करना होगा कि कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज को एक ऐसी कमेटी बनानी होगी, एक प्रॉपर बोर्ड लेवल कमेटी होनी चाहिए और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होना चाहिए। दूसरा, प्रिपेयर्ड कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, एक प्रॉपर फाइनेंशियल स्टेटमेंट सबमिट की जाएगी, क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा धांधली हो रही है, तो इसलिए इस तरह के प्रोविजंस आरबीआई ने प्रपोज किया है, एक स्ट्रिक्ट रूल प्रपोज किया है कि उनको फॉलो करना होगा, कि इनको कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी। उसके अलावा जो नंबर ऑफ लेयर होंगे should be restricted to two. जो नंबर ऑफ लेयर होंगे कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज में वो भी टू होंगे, उससे ज़्यादा नहीं होंगे, उससे ज़्यादा वो ऑर्गेनाइजेशन नहीं बना सकते। और जो कैपिटल कंट्रीब्यूशन है वो भी टेन परसेंट होना चाहिए उनके फंड का। कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज काफ़ी न्यूज़ में थी, ये क्या है उसको देख लेते हैं। Core investment companies are non banking financial companies जिसका एसेट साइज हंड्रेड करोड़ होता है या उससे ज़्यादा होता है, उसको कहते हैं कोर इन्वेस्टमेंट कंपनीज। ये एक्चुअली डील करते हैं शेयर एंड सिक्योरिटीज़ में, ठीक है। इनका जो बिजनेस है वो acquisition of share and securities है। और अगर आपको याद होगा 2006 में नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज को क्लासीफाइड किया गया है आरबीआई के द्वारा, तो उनके क्लासिफिकेशन क्या है उसको देख लेते हैं। Asset finance companies, investment companies, loan companies, core investment companies. तो इसको अच्छे से देख लेते हैं। एक अच्छा मैंने बेटर पिक्चर डाला है यहाँ पे जो आपको अच्छे से समझ में आएगा। Investment companies, asset finance companies, non banking financial companies, systematically important care investment companies, infrastructure finance companies, loan companies, इस तरह से बहुत सारे नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज को क्लास है जिनको आरबीआई ने क्लासिफाइड किया है। जीएसटी काउंसिल के बारे में जानते हैं। Finance commission is responsible to look at the projection of revenue and expenditure. GST council बनाया गया था जीएसटी के लाने के बाद, ठीक है। तो अभी हम लोग ये जानते हैं कि फिनांस कमीशन का क्या काम है और जीएसटी काउंसिल का क्या काम है। तो फिनांस कमीशन का काम है एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू को देखना, ठीक है। और जीएसटी काउंसिल का काम है जो भी जीएसटी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट डिसीजन है वो लेना, जैसे जीएसटी एग्जेम्पशन करना, चार्जेस करना, कहाँ कहाँ इम्प्लीमेंट करना, ये सारे फंक्शन किसके हैं? जीएसटी काउंसिल का है। तो जीएसटी काउंसिल क्या है? GST council is a key decision making body responsible to look the issue of GST exemption, charges and implementation. How is the GST council structured? तो कैसे बना था जीएसटी काउंसिल? तो आर्टिकल 279(1 बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है इससे रिलेटेड। वो कहता है कि GST council has been constituted by the president within 60 days of article 279 A implementation. यानी आर्टिकल 279 ए के आने के बाद 60 दिन में प्रेसिडेंट के द्वारा जीएसटी काउंसिल बन जाना चाहिए। ये कौन सा आर्टिकल कहता है? आर्टिकल 279(1। अब 279 ए में क्या है? 279 A will make recommendation to the central and state on the important issue related to GST. ठीक है, तो यहाँ पे आपको ध्यान में रखना होगा कि जीएसटी काउंसिल किस आर्टिकल के थ्रू बनाया गया है, तो आर्टिकल 279 ए, जिसके अंतर्गत ये कहा गया है कि स्टेट और सेंटर के रिकमेंडेशन पे एक काउंसिल बनाई जा सकती है जो कि जीएसटी के रिलेटेड मैटर को देखेगी। ठीक है, तो वो कहता है आर्टिकल 279 ए के अंतर्गत जीएसटी काउंसिल बनाया जाता है। एक ऐसा डिसीजन मेकिंग बॉडी है जो कि जीएसटी से रिलेटेड सारे इन्फॉर्मेशन को देखती है। अभी तक इससे एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आया है UPSC में, तो इट माइट बी कम, तो दैट्स वाई मैंने इस इसको इंक्लूड किया है। ठीक है, यहाँ पे देखते हैं जीएसटी काउंसिल, उसके चेयरमैन कौन होंगे? तो यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होंगे। उसके अलावा वोटिंग स्ट्रेंथ बहुत इंपॉर्टेंट है, तो सेंटर का 1/3 है और स्टेट का 2/3 है। ठीक है, तो यानी यहाँ पे सेंटर का ज़्यादा है। डिसीजन नीड 75% वोट सपोर्ट। ठीक है, उसके अलावा कौन मेंबर होते हैं? तो स्टेट फाइनेंस मिनिस्टर्स जो होते हैं, उसके अलावा मेंबर होते हैं जीएसटी काउंसिल के, लेकिन चेयरपर्सन याद रखिएगा यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर होता है। मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो आया अभी हाल में, इसके रिपोर्ट आए हैं तो उसको ध्यान से देखते हैं। Maternal mortality ratio of India has been decline from 130 lakh live birth in 2014 to 16 to 122 lakh live birth 2015 to 17। यानी कि हम लोग यहाँ पे देखते हैं गुड न्यूज़ है, मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो घट गया है रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के रिपोर्ट के अनुसार। पहले 130 था, वो घट के 122 हो गया है। ठीक है, और बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट इसमें कौन आया है? तो, अ, केरला आया है और महाराष्ट्र आया है। ठीक है, और इसके रिलेटेड बहुत सारी स्कीम भी आई है गवर्नमेंट की मैटरनिटी, मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो को कम करने के लिए। कौन-कौन सी स्कीम आए हैं? तो सबसे इंपॉर्टेंट आया है लक्ष्य स्कीम, जिसका नाम है labour room quality improvement initiative. ठीक है, उसके अलावा आया है पोषण अभियान, सुमन स्कीम। सुमन स्कीम क्या है? देखिए, सुरक्षित मातृत्व, मातृत्व आश्वासन initiative to ensure maternal care at the time of pregnancy. ठीक है, तो आपको बस ध्यान में रखना है कि हमारी मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो कम हो गई है, कितनी हो गई है? 122 हो गई है, और बेस्ट परफॉर्मिंग स्टेट केरला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
Multiple choice questions, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहले बताइएगा आप, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा, पोज कर आंसर दीजिएगा और फिर मिलाइएगा, ठीक है। Identify the person. First, he organized a society called Free India Society to fight against Britishers for freedom in London. ठीक है, तो इन्होंने क्या ऑर्गेनाइज किया था? फ्री इंडिया सोसाइटी ऑर्गेनाइज किया था, कहाँ पे? लंदन में। He proposed the coexistence of two nations in one country and criticized Indian partition. ठीक है। Third, he organized a youth group named Mitra Mela. तो वो कौन है? Rash Behari Bose, Udham Singh, Madan Lal Dhingra, Vinayak Damodar Savarkar. Yes, the answer is D, Vinayak Damodar Savarkar, जिनको वी डी सावरकर या वीर सावरकर के नाम से जाना जाता है। इनके नाम से 2002 में पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट का नाम बदल दिया गया था, वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट रखा गया है, ठीक है। और ये जो है वो पोर्ट कहाँ है? अंडमान एंड निकोबार में। क्वेश्चन नंबर टू, तो कौन सा स्टेट है? Inner line permit क्या होता है? जैसा कि हम सभी जानते हैं, article 19 D gives us right to move any part of the Indian territory. Freedom है हमारे पास कि हम किसी भी इंडिया के किसी भी कॉर्नर में जा, जा सकते हैं, लेकिन क्योंकि कुछ बॉर्डर एरिया होती है और खतरा हो सकता है तो हमें Inner line permit लेना होता है। Inner line permit मतलब उस स्टेट के द्वारा रजिस्टर, पहले तो हमें रजिस्ट्रेशन करवानी होती है, वो स्टेट हमें परमिशन देता है तभी हम वहाँ पे घूमने भी जा सकते हैं, ठीक है। उसको कहते हैं Inner line permit. तो हमारे यहाँ कुछ स्टेट है जहाँ पे Inner line permit लेना होता है, ठीक है। Which of the following state is not under Inner line permit? कौन सा स्टेट नहीं है Inner line permit में, ठीक है। तो कौन सा स्टेट नहीं है? अरुणाचल प्रदेश है या नहीं है? मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, ठीक है। Which of the following state is not under Inner line permit? Question number three देख लेते हैं। Pegasus was in news is a adware, spyware, scareware, computer virus. क्या है Pegasus? Yes, answer is which of the following state is not under Inner line permit? तो कौन है? मेघालय, त्रिपुरा। त्रिपुरा नहीं है Inner line permit में। Which of the following state is not under Inner line permit? याद रखिएगा यहाँ पे क्वेश्चन में नॉट है। Which of the following state is not under Inner line permit? तो आंसर होगा त्रिपुरा। त्रिपुरा नहीं है Inner line permit में। और इसका एक जीके ट्रिक है याद रखने का, आपको याद रखने का कौन कौन सा स्टेट Inner line permit में है, तो आप याद रखिए नैम। नैम मतलब N for Nagaland, A for Arunachal Pradesh, M for Mizoram और अभी हाल में मेघालय में भी इंक्लूड किया गया है, इसलिए ये काफ़ी न्यूज़ में था। तो याद क्या रखना है आपको? नैम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, ये सारे स्टेट जो है उसमें Inner line permit की आवश्यकता है और त्रिपुरा में, त्रिपुरा में नहीं है।
पेगासस न्यूज़ में था, वो क्या है? पेगासस स्पाईवेयर है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं एडवेयर क्या है, स्पाईवेयर क्या है, स्केयरवेयर क्या है और कंप्यूटर वायरस क्या है। तो देखते हैं एडवेयर। एडवेयर क्या है, देखिए unwanted software design to throw advertisement. Adware क्या होता है कि हमारे कंप्यूटर में अनवांटेड एडवर्टीजमेंट आने लगता है। एक ऐसा सॉफ्टवेयर हमारे कंप्यूटर में इंस्टॉल कर दिया जाता है जो कि एडवर्टीजमेंट हमारे कंप्यूटर में दिखाने लगता है, और जो डेवलपर होता है जिसने अनवांटेड सॉफ्टवेयर आपके कंपनी में डाला है, आपके कंप्यूटर में डाला है जिसने अनवांटेड शेयर, उस डेवलपर को प्रॉफिट होने लगता है, ठीक है। तो उसको कहते हैं एडवेयर। स्पाईवेयर क्या होता है? स्पाईवेयर होता है जो हमारे बिना नॉलेज के, without our knowledge gather information and hack their data. वो क्या करता है कि हमारे कंप्यूटर से इंफॉर्मेशन गैदर कर देता है और हमारे पूरे डेटा को ले लेता है, उसको स्पाईवेयर कहते हैं। तो यहाँ पे पेगासस क्या है? एक स्पाईवेयर है। स्केयरवेयर क्या होता है? स्केयरवेयर मैलिशियस कंप्यूटर प्रोग्राम होता है design to trick a user into buying and downloading unnecessary potentially dangerous software. Scareware एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर है जो कि डिज़ाइन किया जाता है, इस तरह से डिज़ाइन, उसको डिज़ाइन किया जाता है और वो एक प्रोग्राम है जो हमारे कंप्यूटर में दिखाई देता है और वो प्रोग्राम हमें फोर्स करता है कि हम क्या करें, अनवांटेड डेंजरस सॉफ्टवेयर को अपलोड करें, इससे हमारे कंप्यूटर को खड़ा, कंप्यूटर का ख़राब होने का पूरा चांस होता है। कंप्यूटर वायरस, वायरस क्या होता है? वायरस प्रोग्राम होता है जो कि हमारे कंप्यूटर में इंटर करता है और हमारे इंफॉर्मेशन को डिस्ट्रॉय कर देता है। Pegasus was in news is a spyware developed by Israeli cyber arm. ठीक है, पेगासस काफ़ी न्यूज़ में था, वो एक स्पाईवेयर है जो इसराइल से आए, इसराइली साइबर आर्म के द्वारा भेजा गया था और उसका पर्पस ये था कि वो व्हाट्सएप में वीडियो कॉल के थ्रू वो रिंग करता था और कोई भी पर्सन के फ़ोन पे वो रिंग जाएगा, अगर वो पर्सन फ़ोन को पिक करे या ना करे, व्हाट्सएप कॉल के थ्रू वो स्पाईवेयर इंटर कर जाता था और वो इंटर करके उस पार्टिकुलर कंप्यूटर, उस पार्टिकुलर मोबाइल का जो भी डेटा है, पासवर्ड है, कॉन्टैक्ट लिस्ट है, सबको हैक कर लेता। चेगोस आइलैंड काफ़ी न्यूज़ में था। ये आइलैंड कहाँ पर है? A first United Kingdom, two Cyprus, three Mauritius, four United State of America. तो चेगोस आइलैंड काफ़ी न्यूज़ में है और ये एक्चुअली कहाँ है? ये मॉरिशस में है और ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि चेगोस आइलैंड को ज़बरदस्ती कॉलोनी बनाया हुआ था यूके और इसलिए मॉरिशस इसको यूएन बॉडी जो कि इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, वहाँ पे यूएन का ही ऑर्गेनाइजेशन है, वहाँ पे वो केस किया और पाया गया कि नहीं, यूनाइटेड किंगडम के का कोई अधिकार नहीं इस चेगोस आइलैंड में और ये चेगोस आइलैंड मॉरिशस को दे दिया जाता है। यहाँ पे देख लीजिए चेगोस आइलैंड कहाँ पर है, आप लोकेशन देख सकते हो, ठीक है, it is near to Madagascar.
Question number 5 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Project Elephant has been started in which year? Project Elephant कब स्टार्ट किया गया है? 1991, 1992, 1993, 1994। The answer is 2, 1992. India is a federal union comprising dash states and dash UT. ठीक है, तो ये क्वेश्चन काफ़ी इजी दिख रहा है और इस, इस तरह के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। तो India is a federal union comprising कितने स्टेट है इंडिया में और कितने यूटी है। I hope you get the answer. The answer is 4, 28 and 9। ठीक है, तो आपको जैसा कि पता होगा कि हमारे टोटल स्टेट 29 है। ठीक है, तो तेलंगाना के ऐड होने के बाद 29 स्टेट हो जाते हैं हमारे, लेकिन अभी हाल में जम्मू एंड कश्मीर को स्टेट का स्टेटस हटा दिया गया, तो तुम्हारा टोटल हमारे स्टेट हो गए 28। और हमारे पास टोटल यूटी थे पहले 8, और अभी हाल में क्या किया गया है, दमन एंड दीव एंड दादर नागर हवेली को मर्ज कर दिया गया, तो हमारे पास टोटल स्टेट हो गए 7। और फिर हमारे दो नो यूटी बने हैं, कौन कौन से, जम्मू एंड कश्मीर एंड लद्दाख। तो टोटल हो गए हमारे पास टोटल यूटी कितने हो गए, 9। Question number 7, three S programme. Three S programme क्या है? Smart safety and surveillance is related to 1 safety norms under motor vehicle act, 2 cyber security norm under computer emergency response team, 3 to optimise vaccine distribution under universal immunization programme, 4 strategy to tackle terrorist attack in Jammu and Kashmir. The answer is the 3S program is actually related to optimize vaccine distribution under Universal Immunization Program. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं। India is not the member of, India इसमें से किसका मेंबर नहीं है? Mekong Ganga summit, ASEAN, East Asia summit. India is actually not the member of ASEAN. India Mekong Ganga summit का भी मेंबर है और ईस्ट एशिया समिट का भी मेंबर है। Question number 9, Pradhan mantri Jeevan Yojana is related to 1 initiative to reduce malnutrition among adolescent, 2 encourage involvement of people through active participation in protecting forest, providing financial support to integrated bioethanol project, promotion of circular economy through approval of green sustainable project.
I hope you get the answer. Pradhan mantri Jivan Yojana is actually related to providing financial support to integrated bioethanol project. तो बायोइथेनॉल प्रोजेक्ट के लिए जीवन योजना लाया गया था। Pradhan mantri Jivan yojana क्या है? तो जैव ईंधन वातावरण अनुकूल फसल अवशेष निवारण प्रोजेक्ट। ये जो प्रोजेक्ट है वो सपोर्ट कर रहा है national biofuel policy. National biofuel policy क्या है? 20% ब्लेंडिंग करना है इथेनॉल का पेट्रोल में और 5% इथेनॉल को ब्लेंडिंग करना है डीजल में बाय 2030। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 10 देखते हैं। Which of the following campaign is called no tax campaign? Bardoli movement, Kheda movement, non cooperation movement, Ahmedabad, Ahmedabad mill strike. No tax campaign किससे रिलेटेड है? I hope you get the answer. Question number 11 देख लेते हैं। Which of the following country has presidential form of government? Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Bhutan. The answer is no tax campaign actually related है खेड़ा मूवमेंट से। ठीक है, खेड़ा मूवमेंट से रिलेटेड है ये और इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाए थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि हम थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को एकता दिवस मनाते हैं, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल से रिलेटेड क्वेश्चन आने की संभावना पूरी है। देखते हैं organise Kheda Satyagraha and Bardoli revolt. उसके अलावा उनको 1931 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का प्रेसिडेंट भी बनाया गया था और वो अहमदाबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के प्रेसिडेंट भी रहे हैं 1922, 24, 27 में। उसके अलावा उनको भारत रत्न 1991 में दिया गया है और वो इंडिया के डिप्टी होम मिनिस्टर थे आज़ादी के बाद। ठीक है, which of the following country has presidential form of government? तो नेपाल में एक्चुअली कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की है, बांग्लादेश में पार्लियामेंट्री सिस्टम है, भूटान में कॉन्स्टिट्यूशन मोनार्की है। तो इसका आंसर है 3 श्रीलंका। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? 3 Sri Lanka. Next question, which of the following statement is correct about special protection group? Special protection group काफी न्यूज में था, तो उसके बारे में देख लेते हैं। Which of the following statement is correct about special protection group? First, recent PM and his family member will receive security cover of the SPG. Second, SPG cover was introduced in 1988 through Special Protection Group Act. तो इसका आंसर क्या होगा?
Special protection group actually काफ़ी न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि अभी हाल में सोनिया गांधी और उनकी फैमिली को जो स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप दिया गया था उसको हटा दिया गया था, तो इसलिए ये काफ़ी न्यूज़ में था। स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप सिर्फ प्राइम मिनिस्टर और उनकी फैमिली को नहीं दिया जाता, वो उनकी, वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर और उनकी फैमिली को भी दिया जाता है। तो यहाँ पे क्या होगा, स्टेटमेंट वन गलत हो जाएगा। जैसे पीएम एंड his family member सिर्फ नहीं मिलेगा, फॉर्मर पीएम एंड उसके भी फैमिली मेंबर को दिया जाता है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप। दूसरा जो स्टेटमेंट है, special protection group cover was introduce in 1988, तो नहीं, स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप कवर को एक्चुअली इंट्रोड्यूस किया गया था 1985 में after the death of Indira Gandhi, उसके बाद स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप आया था। तो यहाँ पे आंसर जो होगा वो आपका हो जाएगा D, none of the above, क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट सही नहीं है। नेक्स्ट थर्टीन देखते हैं, W H O is developing international benchmark document for practising of Ayurveda, Panchakarma and Unani as a part of its global strategy to strengthen the quality, safety and effectiveness of traditional complementary medicine for a period of. तो डब्ल्यू एच ओ ने अभी क्या किया है कि एक इंटरनेशनल बेंचमार्क डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया है आयुर्वेदा, पंचकर्मा, यूनानी जो हमारे जो ट्रेडिशनल टेक्निक है, ट्रेडिशनल मेडिसिन है, उसको, अ, वर्ल्ड लेवल पे पहुंचाने के लिए कुछ क्वालिटी, सेफ्टी और इफेक्टिवनेस को मेजर करने के लिए एक पार्टिकुलर डॉक्यूमेंट तैयार किया है। उसका एक पार्टिकुलर पीरियड है, ठीक है। तो ये जो पीरियड है वो क्या, कौन सा पीरियड है, तो देखते हैं 2018 टू 2023, 2020 टू 2023, 2014 टू 2023, 2017 टू 2025, ठीक है। प्लीज़ आप एक बार क्वेश्चन पढ़ लेना। इसका आंसर है 3, 2014 टू 2023, ठीक है। ये पीआईबी से लिया गया है। डब्ल्यू एच ओ ने एक डेवलपिंग इंटरनेशनल बेंचमार्क तैयार कर रहे हैं आयुर्वेदा, पंचकर्मा, यूनानी की, यूनानी जो हमारे ट्रेडिशनल मेडिसिन है उनके लिए एक प्रॉपर बेंचमार्क तैयार किया जाता है ताकि वो ग्लोबली रिप्रेजेंट हो पाए। और जो टाइम पीरियड रखा गया है वो है 2013 से 2014 से 2023, ठीक है। Question number 14, which of the following city of Uttar Pradesh is not under in Defense Industrial Corridor Development Program? Which of the following city of Uttar Pradesh is not under Defense Industrial Corridor Development Program? Aligarh, Kanpur, Lucknow, Bareilly. Yes, the answer is 4, Bareilly. Actually, uh, two defense industrial corridor बनाने की बात चल रही है, एक है तमिलनाडु और दूसरा है उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश क्योंकि UPPCS EXAM भी आने वाला है तो इम्पोर्टेंट है, देख लीजिए कि कौन-कौन सा सिटी है। तो उसमें अलीगढ़ है, आगरा है, झांसी है, कानपुर है, चित्रकूट है, लखनऊ है, ठीक है। और चेन्नई का कौन-कौन सा है सिटी? होसुर, कोयम्बतूर, सालेम एंड तिरुचिरापल्ली, ठीक है।
उसके अलावा वन लाइनर के फॉर्म में बहुत सारे इंफॉर्मेशन है। Dash is a comprehensive international agreement for ensuring food security through conservation, exchange and suitable use of world's plants genetic resource for food and agriculture. तो एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट साइन की गई है ताकि इंश्योर कर सके फूड सिक्योरिटी को। कैसे इंश्योर करेंगे? जब हम लोग सुटेबल यूज़ करेंगे जेनेटिक रिसोर्सेज का फूड एंड एग्रीकल्चर। तो कौन सा एग्रीमेंट है? उसका नाम पार्टिकुलर है I T P G R F A. ये पी आई बी से लिया गया है। I T P G R F A, international treaty for plant genetic resource for food and agriculture. Make in India initiative defence में लाया गया, उसका एक पार्टिकुलर नाम दिया गया है जिसका नाम है आईडेक्स। आईडेक्स यानी इनोवेशन इन डिफेंस सेक्टर, ठीक है। तो मेक इन इंडिया इनिशिएटिव जो डिफेंस में लाया गया उसका क्या नाम है? आईडेक्स। इंडिया यूएस का एक ज्वाइंट, अ, ट्राई सर्विस एक्सरसाइज हुआ है, डिसास्टर रिलीफ एक्सरसाइज, इसका पार्टिकुलर नाम क्या है? Tie-, tiger tramp. Global microscope on financial inclusion report कौन रिलीज किया है? Economic intelligence unit. Okay, and thank you, and please like and subscribe my channel and please share the video. Okay, thank you.